स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज हम Jcert class 8 आधुनिक भारत इतिहास के Adhyay 5 शिल्प और उद्योग के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और अगला वीडियो आपको किस क्लास का, किस चैप्टर का और कौन से सब्जेक्ट का चाहिए ये हमें कमेंट में भी जरूर बता दें ताकि हम उस पर जल्दी से जल्दी वीडियो बना सकें। फिलहाल आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि कौन कौन से प्रश्न हैं और इसके उत्तर क्या होंगे। तो इसमें पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें पहला प्रश्न है, सूरत बंदरगाह खाली स्थान राज्य में स्थित है। तो इसका उत्तर होगा गुजरात। सूरत बंदरगाह गुजरात राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, टाटा स्टील कंपनी की स्थापना खाली स्थान में हुई थी। तो इसका उत्तर होगा 1907 ईस्वी। टाटा स्टील कंपनी अर्थात इस टिस्को की स्थापना 1907 कंपनी ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न है, पुर्तगाली भारत में सबसे पहले खाली स्थान पहुंचे। तो इसका उत्तर होगा कालीकट। पुर्तगाली भारत में सबसे पहले केरल तट पर कालीकट स्थान पर पहुंचे थे। अगला प्रश्न है, जामदानी एक तरह का खाली स्थान होता है। तो इसका उत्तर होगा बारीक मलमल। जामदानी एक तरह का बारीक मलमल होता है। अगला प्रश्न है, निम्न प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। जिसमें पहला प्रश्न है, बुनकरों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है? तो इसका उत्तर होगा, इंग्लैंड में बने सूती कपड़ों ने उन्नीसवीं सदी सदी की शुरुआत तक भारतीय कपड़ों को अमेरिका, यूरोप और अफ्रीका के परंपरागत बाजारों से बाहर कर दिया था। इसकी वजह से भारत के हजारों बुनकर बेरोजगार हो गए। सबसे बड़ी मार बंगाल के बुनकरों पर पड़ी। ब्रिटिश और यूरोपीय कंपनियों ने भारतीय माल खरीदना बंद कर दिया। इन एजेंटों ने तयशुदा आपूर्ति के लिए बुनकरों को पेशगी देना बंद कर दिया था। अगला प्रश्न है, काश्तकारों को अस्थायी रूप से अंग्रेज क्यों बसाना चाहते थे? तो इसका उत्तर होगा, काश्तकारों से अंग्रेजों को काफी परेशानी थी, जो यहाँ वहाँ भटकते रहते थे और एक जगह ठहर कर नहीं रहते थे। अंग्रेज चाहते थे कि आदिवासियों के समूह एक जगह अस्थायी रूप से रहे और खेती करे। अस्थायी रूप से एक जगह रहने वाले किसानों को नियंत्रित करना आसान था। अंग्रेज अपने शासन के लिए आमदनी का नियमित स्रोत चाहते थे। फलस्वरूप उन्होंने जमीन के, के बारे में कुछ नियम लागू कर दिए। उन्होंने जमीन को मापकर प्रत्येक व्यक्ति का हिस्सा तय कर दिया कि किसे कितना लगान देना होगा। अगला प्रश्न है, ब्रिटेन में सूती कपड़ा उद्योग के विकास से भारतीय कपड़ा उद्योग के उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका उत्तर होगा, ब्रिटेन में सूती कपड़ा उद्योग के विकास से भारतीय कपड़ा उद्योग के उत्पादन पर निम्नलिखित प्रभाव पड़े। पहला, अब भारतीय कपड़ा को यूरोप और अमेरिका के बाजारों में ब्रिटिश उद्योगों में बने कपड़ों से मुकाबला करना पड़ता था। दूसरा, भारत से इंग्लैंड को कपड़े का निर्यात मुश्किल हो जाता था क्योंकि ब्रिटिश सरकार ने भारत से आने वाले कपड़ों पर भारी शुल्क थोप दिए थे। तीसरा, यहाँ के हजारों बुनकर बेरोजगार हो गए। चौथा, विदेशी बाजारों से भारतीय कपड़ों को बाहर कर दिया गया था। और पांचवा, उनके एजेंटों द्वारा पैसगी देना बंद कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, वुटेज स्टील बेहतर क्यों माना जाता था? तो इसका उत्तर होगा, टीपू सुल्तान की तलवार की धार इतनी सख्त और पैनी थी कि दुश्मन के लोह कवच को भी आसानी से चीर सकती थी। इस तलवार में यह विशेषता कार्बन के अधिक मात्रा वाली वुटेज नामक स्टील के कारण पैदा हुई थी, जो पूरे दक्षिण भारत में बनाया जाता था। इसकी यह बनावट लोहे में गढ़े कार्बन के बेहद सूक्ष्म कणों से पैदा होती थी। इन्हीं विशेषताओं के कारण वुटेज स्टील को बेहतर माना जाता था। आपको ये वीडियो कैसा लगा यह हमें कमेंट में जरूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।